बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ एक Dog Breeding Business से रिलेटेड कि आप इसमें कितना कमा सकते हो। अपन बहुत सारी वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे कि डॉग ब्रीडिंग जो बिजनेस है आप उससे 10 लाख कमा सकते हो महीने में, 5 लाख कमा सकते हो, 3 लाख कमा सकते हो, है ना, बहुत पैसा ही पैसा है। दो फीमेल रख लो उनसे इतना पैसा आ जाएगा। फिर आप कैलकुलेशन करने लग जाते हो कि हाँ एक फीमेल ने छः बच्चे दिए, एक बच्चा बीस हज़ार का बिकता है तो सीधा सीधा एक लाख बीस हज़ार रुपये हो जाते हैं, एक लाख चालीस हज़ार हो जाते हैं। इस तरीके की आप कैलकुलेशन करने लग जाते हो, ठीक है। और आपके दिमाग में यही चीज़ रहता है कि हाँ इतना पैसा आ जाएगा। ये चीज़ सोच के आप बहुत जल्दबाजी में डॉग्स ले लेते हो, पहले थोड़ी मार्केट रिसर्च कर लेते हो कि हाँ कौन सा डॉग पॉपुलर है। ज़्यादातर लोग जो लोग ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं वो या तो german शेफर्ड या लेब्राडोर, इन दो डॉग्स के ऊपर ही काम करते हैं कि इनके पपी हम सेल करेंगे और हमारे पास पैसा हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि पैसा कमाना तो कोई गलत बात होती नहीं है, हर आदमी चाहता है पैसा कमाना। तो इस चीज़ को हम डिटेल में समझते हैं कि क्या Dog Breeding Business से हम पैसा कमा सकते हैं, अपने शौक पूरे कर सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ कि क्या श्योरिटी है कि आपने जो फीमेल रखी उसके पपी होंगे, पहला। दूसरा, क्या श्योरिटी है कि जो पपी आपके फीमेल ने दिए हैं वो सारे के सारे सेफ रहेंगे, कोई उनमें हेल्थ इशूज नहीं आएंगे? तीसरा क्वेश्चन, क्या आप उस पपी को सही प्राइस में सेल कर पाओगे? यदि इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपको आते हैं तब कहीं जाके आप एक Dog Breeding Business में अपनी किस्मत आजमा सकते हो, अदरवाइज इसको आप छोड़िए। अब पैसा कैसे कमाया जा सकता है या कितना कमाया जा सकता है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले जो भी ये अफवाह फैलाई जाती है ना कि इस काम में इतना पैसा है Dog Breeding Business के अंदर कि 2 लाख महीने के, 5 लाख महीने के कमा सकते हो आराम से, तो ये एकदम मिथ है, एकदम बकवास बात है, ऐसा पॉसिबल नहीं होता। नए जो यूथ होता है, नई जो जनरेशन है, क्योंकि कुछ जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, है ना, और कुछ अपना स्ट्रगल कर रहे हैं, तो वो चाहते हैं कि हम साइड बाय साइड कोई बिजनेस करते रहें ताकि हमारी अर्निंग का सोर्स बना रहे। और डॉग काफ़ी लोगों को पसंद होता है, डॉग रखना चाहते हैं, तो वो इसे ये सोचते हैं कि यार हमारा शौक भी पूरा हो रहा है और हमें पैसा भी आ रहा है, तो हम क्यों ना इस फील्ड के अंदर जाएं, हमें जाना चाहिए। तो आप इस चीज़ को समझो, डॉग ब्रीडिंग इतनी आसान नहीं है कि आपको जैसे नॉर्मली हम कोई भी बिजनेस डेवलप कर लेते हैं, इस तरीके का Dog Breeding Business नहीं है। सबसे पहले तो हमें मार्केट रिसर्च देखनी पड़ती है कि पूरा रिसर्च करना पड़ता है कौन से डॉग की डिमांड है, कितनी डिमांड है और लोग कितना हद तक पैसा दे सकते हैं।
आज के टाइम में जो बहुत पॉपुलर डॉग ब्रीड है लाइक german shepherd या लेब्राडोर, उनके बहुत सारे ब्रीडर हैं, तो कंपटीशन टफ है। फिर वो इतने ज़्यादा क्वालिटी में अवेलेबल हैं पपीज, बहुत ज़्यादा पपी अवेलेबल है, बहुत सारे पपी अवेलेबल है अलग अलग क्वालिटी के, और क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा है। तो आप अगर आप सोचोगे कि आप एक अपना german शेफर्ड या लेब्राडोर का बच्चा बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार में बेच दोगे तो पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि हर तरह के कस्टमर आपको मिलते हैं जो आठ हज़ार से पाँच हज़ार से लेके और पचास हज़ार एक लाख तक के पपी लेने वाले होते हैं। जो ज़्यादातर जो चांस होते हैं, ज़्यादातर जो लोग होते हैं, आप ये देखिए हंड्रेड में से एट्टी फाइव परसेंट जो लोग होते हैं वो एकदम पंद्रह हज़ार के अंदर ही पपी लेने की सोचते हैं कि हमें दस पंद्रह हज़ार के अंदर में ही कोई पपी मिले। उस केसेज में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाती है, तो लेब्राडोर या german शेफर्ड बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, ठीक है। तो हम पच्चीस पच्चीस तीस तीस हज़ार का बच्चा बेचना नहीं पॉसिबल हो पाता नए जो इस फील्ड के अंदर उतरे हैं उन लोगों के लिए। तो वो फिर क्या होता है कि मार्केट में तो पाँच पाँच हज़ार के भी german शेफर्ड मिल रहे हैं, तो जो लोग दस पंद्रह हज़ार से ज़्यादा खर्च नहीं करते वो खाली उनको घर में आ, उनके बच्चों ने डिमांड कर दी एक डॉग हो, या उनकी एक डिमांड हो जाती है कि घर में कोई कुत्ता हो जो भौंके। अब हर आदमी स्ट्रीट डॉग नहीं अडोप्ट करना चाहता, तो वह नॉर्मली पाँच सात हज़ार का एक पेट क्वालिटी का, नॉर्मल क्वालिटी का जी एस डी या लेब्राडोर लेके आ जाता है। फिर वो ज़्यादा पैसा उस पर खर्च नहीं करते हैं, ठीक है ना, वो एक अच्छा पपी सिलेक्ट करते हैं। उस केसेज में फिर आपके लिए और ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि आपके आपके बैक ऑफ माइंड ये था कि मेरी फीमेल ने पपी दी है तो एक पपी एटलीस्ट बीस हज़ार का तो मैं सेल करूँगा ही करूँगा, तो वहाँ आपकी मार्केट ख़त्म हो जाती है, पहली बात। दूसरी बात, आपको क्वालिटी मेंटेन करनी पड़ती है, अच्छा स्टड ढूंढना पड़ता है अपनी फीमेल के लिए। अब अच्छा स्टड ढूंढ रहे हो, अच्छा एक डॉग ढूंढ रहे हो, तो उसकी जो जो मैटिंग फीस होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो यदि आप एक चैंपियन लाइन का डॉग देखते हैं तो उसकी जो मैटिंग फीस है वो स्टार्टिंग जो होती है वो बीस पच्चीस हज़ार से तो स्टार्ट ही होती है, बाकी लाखों में और बहुत ज़्यादा चली जाती है। अगर आप नॉर्मल कोई डॉग ढूंढते हो तो फिर उस हिसाब से पपी अवेलेबल नहीं कर पाएगी आपकी फीमेल, ठीक है, अच्छी क्वालिटी के पपी नहीं होंगे। तो जब क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो पैसा वैसे गिर जाएगा। अगली जो बात आती है कि फीमेल की केयर करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि जब एक फीमेल बच्चे देती है तो उसके बाद उसका ध्यान रखना बच्चों का, है ना, उसको टाइम टू टाइम फीड करवाना और फीमेल का ध्यान रखना, फीमेल को अच्छी डाइट देना, जो उसकी प्रेगनेंसी के दौरान जितनी भी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है उस सबको फेस करना, तो ये हर एक नए जो यूथ होता है, नई जो जनरेशन के जो लोग होते हैं उनके लिए पॉसिबल नहीं हो पाता जिन्हें एक्सपीरियंस नहीं है। और यदि वो किसी वेट की हेल्प लेते हैं या किसी एक्सपीरियंस बंदे के पास जाते हैं तो वहाँ उसको पेमेंट करना पड़ता है, तो एक खर्चा ये ऐड हो जाता है। फिर जैसे बच्चे हुए तो ज़्यादातर फीमेल्स क्या होती हैं कि हमें ध्यान नहीं रहता तो उन बच्चों के ऊपर भी बैठ जाती हैं, तो बच्चे मर भी जाते हैं कई। छः में से बहुत कम चांस होते हैं नई शुरू शुरू में स्टार्टिंग में कि छः में से चार बच्चे भी बच जाएं।
ठीक है। फिर अगर जैसे मान लो ठंड का टाइम है, ठंड में यदि बच्चे हुए हैं तो उनके लिए जो रूम है वो गर्म रखना, गर्मी का टाइम है तो एसी की अवेलेबल करवाना या कूलर एटलीस्ट, ठीक है। उसके बाद बच्चों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। कई बार क्या होता है, जो फीमेल होती है, जो उनकी मदर होती है, उसके मिल्क के अंदर भी इन्फेक्शन हो जाता है, इस कारण दूध जो बच्चे दूध पीते हैं दूध पीते ही मर जाते हैं, उसका भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। फीमेल को रेगुलर वेट के चक्कर लगाने पड़ते हैं, ले जाके उसको दिखाना पड़ता है। उसके बाद फिर आपको ये देखना पड़ता है कि जो पपी दूध पी रहा है वो ज़्यादा ना पी ले, यदि वो ज़्यादा पी लेगा तो उसके वोमिट ही हो जाएगी, या वो बहुत सारी चीज़ें ऐसी आ जाती है कि वो मर भी सकता है कई बार।
Ciao.
तो स्टार्टिंग में जब प्रेग्नेंट होती है फीमेल तब से और जब तक उसके जो बच्चे हैं वो 45 या 50 डेज के नहीं हो जाते तब तक बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ों को फेस करना पड़ता है जिसके लिए आप तैयार नहीं है शायद, ठीक है। उसके बाद एक प्रॉब्लम आती है कि जैसे बच्चे अच्छे हो गए, सब कुछ हो गया, फिर हमें मार्केटिंग कैसे करनी है, क्योंकि मैंने पहले बताया मार्केट में तो हर तरह के पपी अवेलेबल है, तो वहाँ बहुत प्रॉब्लम आती है। और यदि बच्चे नहीं निकलते, अगर मान लो छः महीने बच्चे आपके पास रुक गए, तो छः महीने ऐसा तो नहीं है कि जैसे नॉर्मल कोई दूसरे बिजनेस होते हैं, कोई मान लो कोई प्रोडक्ट का बिजनेस है, है ना, तो कोई प्रोडक्ट हमारे पास पड़ा है तो कोई बात नहीं, एक्सपायरी हो गया तो हम वापस कर देंगे, ठीक है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, ये तो छः महीने तक यदि बच्चे रुक गए तो जितने की आप बेचने की सोच रहे हो उससे ज़्यादा तो आपको इनका खाने पिलाने में खर्चा कर, कर देना पड़ता है, वैक्सीन लगवा देनी पड़ती है, तो बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है। तो जहाँ लोग बोलते हैं ना कि आप महीने के 20 लाख कमा लोगे, 10 लाख कमा लोगे, एटलीस्ट 2 लाख तो कमा ही लोगे, वो सारे के सारे बेवकूफ़ बनाते हैं, ठीक है। तो ये नहीं हो पाता कि आप इतना एक्सपेक्ट करो कि मैं इतना कमा पाऊंगा एक dog breeding business में, क्योंकि बच्चों की केयर करना कोई मजाक नहीं होता। और जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, जो अभी स्ट्रगल लाइफ में है, वो वैसे ही डिप्रेस रहते हैं, ठीक है। फिर वो इतना टाइम नहीं दे पाते फीमेल्स को या बच्चों को जो उनके होते हैं। उसके बाद स्पेस का ध्यान रखना पड़ता है, टाइम टू टाइम उनको डिवॉर्मिंग करवानी पड़ती है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। इसलिए अब जो लोग कमा रहे हैं, आप लोग ऐसे भी हैं बहुत सारे जो देखते हैं कि यार इन्होंने तो काफ़ी कमा रहे हैं, इनका तो एक एक बच्चा एक एक डेढ़ डेढ़ लाख का जाता है, तो वो आज के टाइम से नहीं है मार्केट में। वो कोई पाँच साल पुराना है, कोई दस साल पुराना है, कोई बीस साल पुराना है, कोई कोई तो ऐसे हैं जो तीस तीस चालीस चालीस साल पुराने हैं इस फील्ड के अंदर, ठीक है। तो अब इतने पुराने जो लोग हैं इस फील्ड के अंदर, तो आप ये सोचो कि इतने पुराने लोग कितने टाइम से मेहनत कर रहे हैं, तब आज कहीं जाके उनका मार्केट में नाम हुआ है। तो नाम हुआ है तो लोग उन पर ट्रस्ट करते हैं। स्टार्टिंग में उन्होंने वो सारी चीज़ें फेस की है जो शायद आप इस फील्ड में जाते हो तो आप भी फेस करोगे। फिर आज के टाइम में वो एक अच्छे डॉग रखते हैं, वो इंपोर्ट करवाते हैं। जो इंपोर्ट के जो डॉग आते हैं वो कम से कम दो दो तीन तीन लाख से स्टार्ट ही होते हैं। तो जो नई जनरेशन है या जो नया काम स्टार्ट कर रहा है वो इतने महंगे डॉग नहीं अफोर्ड कर पाता, ठीक है। वो नॉर्मली सोचेगा कि मैं पंद्रह बीस हज़ार के अंदर ही एक फीमेल ले लूँ या ज़्यादा से ज़्यादा मैं पच्चीस हज़ार खर्च कर सकता हूँ बस। अब जो लोग इंपोर्ट डॉग करवाते हैं वो शो में भी ले जाते हैं तो उनका भी अलग खर्चा ऐड हो जाता है। तो जहाँ अगर बात आती है कि लाखों कमा लोगे तो वो एक गलत बात है। जो लोग कमा रहे हैं वो भी इतना नहीं कमा पाते जितना कि आपको दिखता है। हाँ, आपका प्लस पॉइंट ये हो सकता है कि यदि आप कोई डॉग रखते हो, अगर फीमेल रखते हो तो फीमेल अपना खर्चा खुद निकाल लेगी, आपको एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगाना पड़ता कि बहुत ज़्यादा पैसा लगाना पड़ता। ये भी एक प्लस पॉइंट होता है कि जैसे मान लो आपने कोई अच्छा डॉग रख लिया, फीमेल रख ली, तो उसका प्लस पॉइंट ये है कि वो डॉग अपना खर्चा खुद निकाल लेगी, जो भी उसके बच्चे आते हैं आप उसको आप बेसिक प्राइस में भी सेल करते हो तो एटलीस्ट फीमेल का खर्चा निकल जाएगा। लेकिन इससे आपके जो शौक है लाइक फॉर्चूनर ख़रीदने का या बड़े से बड़ी लग्जरी लाइफ जीने का, वो पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसलिए इस बहकावे में ना आइए कि dog breeding business से आप लाखों कमा लोगे, करोड़ों कमा लोगे, ऐसा नहीं है। ये सब एक मिथ है। जो कमाते हैं उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया है, बहुत सालों से है, कोई तीस, मैंने बताया ना, तीस तीस चालीस चालीस साल पुराने लोग हैं। तो यदि आप इतना मेहनत कर सकते हो, इतनी चीज़ें आप देख सकते हो, इतना वेट कर सकते हो, तब कहीं जाके आप इसको एज ए बिजनेस सोचिए। अदरवाइज शौक के लिए या फिर आ, इतना ही कीजिए कि डॉग अपना खर्चा खुद निकाल ले बस। इससे ज़्यादा डॉग से आप एक्सपेक्ट मत कीजिए कि वो आपको इतना कमा के दे देगा। अगर आप एक अच्छे डॉग रखते हो, अच्छी लाइन के डॉग रखते हो, तो उससे प्लस पॉइंट ये होगा कि आपको ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा मार्केट में अपना नाम करने के लिए, वो अपने आप ही होता चला जाएगा, ईजी हो जाएगा वो। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि आप एक अच्छी ब्लड लाइन का पपी सेलेक्ट कीजिए और कोई नॉर्मल मार्केट से मत उठा लीजिए सस्ते के चक्कर में, क्योंकि एक बहुत पुरानी कहावत है, सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार। तो इसलिए एक बार रो लें वो ठीक है, एक बार खर्चा कर लें, बाद में बहुत अच्छा रिजल्ट में हमें मिलता है। खाना दोनों को बराबर खिलाना होता है, केयर दोनों की बराबर होती है, चाहे वो फिर पाँच हज़ार का पपी हो चाहे वो पचास हज़ार का हो, ठीक है। तो इसलिए आप एक अच्छी ब्लड लाइन का पपी लीजिए, लेकिन स्टार्टिंग में ये मत सोचिए कि मैं इतना कमा लूँगा, कैलकुलेशन बिल्कुल मत कीजिए। आपका जो शौक है उस शौक को पूरा कीजिए। जैसे जैसे धीरे धीरे मार्केट में आपका नाम बनता है, आप मेहनत करते हैं, उसके बाद ही आप उम्मीद लगा सकते हैं कि मुझे एक्स्ट्रा इनकम का सोर्स बनेगा या एक्स्ट्रा मेरी इनकम होगी, ठीक है। दूसरी बात आती है ब्रोकर्स, जो कहीं से पपी उठाया कहीं सेल कर दिया, वो लोग फिर भी कमा लेते हैं अच्छा खासा महीने में, लेकिन फिर वही बात है ना, वो लंबे टाइम तक नहीं चलते। वो फिर दो पाँच साल अच्छा कमा लेंगे, उसके बाद उनके मार्केट वैल्यू एकदम ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उनको तो सस्ते सस्ता पपी चाहिए होता है और महंगे से महंगा बेचना होता है। तो कस्टमर के साथ काफ़ी धोखा करते हैं, काफ़ी फ्रॉडबाजी करते हैं, तो आप उसके चक्कर में भी मत पड़िए। यदि आपको इस फील्ड में नाम करना है तो मेहनत करनी पड़ेगी, पेशेंस रखना पड़ेगा, और अगर आप एक अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं तो ही आप इस फील्ड में जाइए। स्टार्टिंग में मत सोचिए कि आप पैसा कमा लेंगे।
ठीक है, अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो रहा हो, कोई कंफ्यूजन हो रहा हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मुझे आशा है कि मैंने सारे टॉपिक जो थे वो कवर कर लिए हैं, फिर भी कुछ रह जाता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए।